हेलो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हम लोगों ने देखा कि 1980s तक बैंकिंग सेक्टर को 100% नेशनलाइज करने के बाद का जो समय था, खासकर लेट 80s और अर्ली 90s का, ये वो समय था जब भारत एक इकोनॉमिक क्राइसिस से गुजर रहा था। ऐसे समय में भारत के फाइनेंशियल सिस्टम को रिफॉर्म और मॉडर्नाइज करने के लिए 1991 में Committee on Financial System बनाई गई, जिसे शॉर्ट में CFS भी कहा जाता है। इस कमेटी ने अपनी रिकमेंडेशंस पूरे फाइनेंशियल सेक्टर के लिए दी थी, जिसमें Banking Sector Reforms भी शामिल हैं। बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड इनकी रिकमेंडेशंस को चार हेडिंग्स में कैटेगराइज किया जा सकता है: bank consolidation, entry of new private banks, reduction of bank ownership और बैंक रेगुलेशन एंड सुपरविजन। इन चारों को हम इस वीडियो में डिटेल में कवर करेंगे। बट उससे पहले अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो देख पाएंगे कि भारत सरकार ने अपनी Nationalisation की पॉलिसी से कंप्लीट यू टर्न ले लिया था। अब भारत सरकार 1991 के बाद से Nationalisation पर नहीं, Privatization पर फोकस करने वाली थी। अब इस अंडरस्टैंडिंग के साथ Committee on Financial System की रिकमेंडेशंस को पढ़ने में और मज़ा आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बैंक कंसोलिडेशन से। यहाँ पर Committee on Financial System ने कहा है कि हमारे देश में बहुत सारे छोटे-छोटे बैंक्स हैं, इन्हें आपस में मर्ज करके बड़े बैंक्स बनाने चाहिए। एटलीस्ट उन बैंक्स को तो एक साथ मर्ज कर देना चाहिए जिनके बिजनेस मॉडल और स्ट्रेटजीज एक जैसी हैं। यानी हमें बहुत सारे छोटे-छोटे बैंक्स नहीं चाहिए, हमें बड़े-बड़े बैंक्स चाहिए, चाहे वो कम ही क्यों ना हो। CFS कमेटी ने बताया कि बैंक्स को मर्ज करके लार्ज एंटिटीज़ बनाने के कई सारे फ़ायदे हैं। इससे बैंक्स का कैपिटल बेस बढ़ता है, ऑपरेशनल कॉस्ट रिड्यूस होती है और मार्केट रीच बढ़ जाती है। यानी बैंक्स पहले से ज़्यादा फाइनेंशियली स्ट्रांग हो जाते हैं और हमारे देश को ऐसे ही फाइनेंशियली स्ट्रांग बैंक की ज़रूरत है जो कि इंटरनेशनल बैंक्स के साथ इफेक्टिवली कॉम्पीट कर पाएँ। CFS कमेटी की इस रिकमेंडेशन पर तुरंत काम शुरू हो गया और इसी के साथ शुरुआत हुई बैंकों की मर्जर्स की। 1993 में न्यू बैंक ऑफ इंडिया, जो कि एक लॉस मेकिंग बैंक था, उसे पीएनबी यानी पंजाब नेशनल बैंक के साथ मर्ज कर दिया गया और उसी साल यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया को भी इलाहाबाद बैंक में मर्ज कर दिया गया। इसके बाद 2004 में ग्लोबल ट्रस्ट बैंक को ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स के साथ मर्ज कर दिया गया। 2008 में स्टेट बैंक ऑफ सौराष्ट्र, जो कि एसबीआई का एक एसोसिएट बैंक था, उसे एसबीआई के साथ मर्ज कर दिया गया। इसके बाद 2010 में एसबीआई के एक और associate bank state bank of Indore को भी एसबीआई के साथ मर्ज कर दिया गया। और फिर 2017 में जितने भी बचे हुए एसबीआई एसोसिएट बैंक्स थे उनको भी एसबीआई के साथ मर्ज कर दिया गया। तो कहा जा सकता है कि 2017 में एसबीआई एसोसिएट बैंक्स को एसबीआई में मर्ज करने की प्रक्रिया पूरी हो गई। इसके बाद 2019 में बैंकिंग सेक्टर का लार्जेस्ट मर्जर देखने को मिला, जहां पर 10 पब्लिक सेक्टर बैंक्स को 4 बड़े पब्लिक सेक्टर बैंक्स में मर्ज कर दिया गया। इस मर्जर में ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया को पंजाब नेशनल बैंक्स में मर्ज कर दिया गया।
आंध्रा बैंक और कॉरपोरेशन बैंक को यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में मर्ज कर दिया गया, सिंडिकेट बैंक को केनरा बैंक में मर्ज कर दिया गया और इलाहाबाद बैंक को इंडियन बैंक में मर्ज कर दिया गया। इस पूरी प्रक्रिया के बाद अब भारत में सिर्फ 12 पब्लिक सेक्टर बैंक्स बचे हैं। तो ये थी details committee on financial system की रिकमेंडेशंस ऑन बैंक कंसोलिडेशन और उसकी इम्प्लीमेंटेशन की। चलिए अब बात करते हैं इनकी नेक्स्ट रिकमेंडेशन की, जो है entry of new private bank से रिलेटेड। एक्चुअली बात यह है कि 1980s तक हमारी गवर्नमेंट ने बैंकिंग सेक्टर को 100% नेशनलाइज तो कर दिया था, बट ये नेशनलाइज बैंक्स कई तरह की प्रॉब्लम्स को फेस कर रहे थे। ज़्यादातर नेशनलाइज बैंक्स लॉस मेकिंग थे, इनएफिशिएंट थे और इनके नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स बढ़ते ही जा रहे थे। बट ऐसा क्यों हो रहा था ये जाने बिना हम Committee on Financial System की इस रिकमेंडेशन को नहीं समझ पाएंगे। तो सबसे पहले उन रीजंस को देखते हैं जिनकी वजह से ये नेशनलाइज्ड बैंक्स इतने ज़्यादा लॉस मेकिंग या इनएफिशिएंट हो गए थे। तो इसका पहला रीज़न है गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस या इंटरवेंशन। गवर्नमेंट लगातार इन नेशनलाइज्ड बैंक्स को डायरेक्ट करती रहती थी कि वो एग्रीकल्चर, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ और प्रायोरिटी सेक्टर्स को कंसेशनल इंटरेस्ट रेट पर लोन दें। कई बार ये डिसीजंस पॉलिटिकली मोटिवेटेड भी हुआ करते थे। फॉर एग्जांपल, पॉपुलिस्ट रीजंस की वजह से इन बैंक्स को ऐसे लोन्स को माफ़ कर देने के लिए कहा जाता था जो कि फार्मर्स या फिर वल्नरेबल सेक्शन ऑफ सोसाइटी को दिए जा रहे थे। एक तरह से इन नेशनलाइज्ड बैंक्स को समाज कल्याण के कार्यों में लगाया हुआ था, तो फिर प्रॉफिट की तो बात ही कहाँ रही। और क्योंकि सभी नेशनलाइज्ड बैंक्स का यही हाल था, तो इसीलिए इनमें आपस में किसी भी तरह का कोई कंपटीशन भी नहीं था। But committee on financial system का मानना था कि अगर बैंक्स आपस में कॉम्पीट नहीं करेंगे तो अपने आप को इम्प्रूव करने में कुछ एफर्ट्स भी नहीं लगाएंगे। तो इस पूरी सिचुएशन को टर्न अराउंड करने के लिए Committee on Financial System ने भारत के बैंकिंग सिस्टम में Private Banks को एंट्री देने की रिकमेंडेशन दी। कमेटी ने खास तौर पर इस बात को रिकमेंड किया कि न्यू Private Banks को इंडिया की मार्केट में आने देना चाहिए। इससे इंडिया के बैंकिंग सेक्टर में कंपटीशन का माहौल बनेगा, जिससे सभी बैंक्स को फ़ायदा होगा, क्योंकि कॉम्पिटिशन्स बैंक्स को पुश करेगा कि वो अपनी एफिशिएंसी को इम्प्रूव करने पर काम करें। बट Private Banks के लिए मार्केट ओपन करना अपने आप में खतरे की घंटी है, क्योंकि कई बार private banks higher profit generate करने के लिए ज़रूरत से ज़्यादा रिस्क लेते हैं। और सोच के देखिए कि अगर कोई प्राइवेट बैंक फेल हो जाता है तो इसका इकोनॉमी पर कितना बुरा असर पड़ता है। पूरी की पूरी फाइनेंशियल क्राइसिस की सिचुएशन ट्रिगर हो सकती है। इसीलिए जब Committee on Financial System ने हमारी मार्केट को Private Banks के लिए ओपन करने की रिकमेंडेशन दी, तो साथ ही साथ रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स को और ज़्यादा स्ट्रिक्ट करने की भी बात कही। अब बात करते हैं इन रिकमेंडेशंस के इम्प्लीमेंटेशन की।
तो ये रिकमेंडेशंस इम्प्लीमेंट हुई और हमारी मार्केट को Private Banks के लिए खोला गया। और इसी के साथ 1993 में पहला प्राइवेट बैंक ओपन हुआ जिसका नाम था यूटीआई बैंक। 2007 में इस बैंक का नाम बदलकर एक्सिस बैंक कर दिया गया। ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि ये अपने नाम के थ्रू लोगों को ये मैसेज पहुंचाना चाहते थे कि अब ये सिर्फ बैंकिंग सर्विसेज ही नहीं बल्कि दूसरी फाइनेंशियल सर्विसेज भी अपने कस्टमर्स को प्रोवाइड कराते हैं। इसके बाद तो Private Banks की झड़ी लग गई। 1994 में HDFC bank, ICICI bank और इंडसइंड बैंक इस्टेब्लिश हुए। इसके बाद 2003 में कोटक महिंद्रा बैंक, 2004 में येस बैंक, 2014 में बंधन बैंक और 2015 में आईडीएफसी बैंक को इस्टेब्लिश किया गया। तो ये थी डिटेल्स CFS कमेटी की उन रिकमेंडेशंस की जो कि प्राइवेट बैंक से रिलेटेड थी। हमने इनके रिकमेंडेशंस के इम्प्लीमेंटेशन को भी देखा। चलिए अब बात करते हैं CFS कमेटी की नेक्स्ट रिकमेंडेशन के बारे में, जो है रिडक्शन इन गवर्नमेंट ओनरशिप से रिलेटेड। यहाँ पर बात हो रही है पब्लिक सेक्टर बैंक्स में गवर्नमेंट की ओनरशिप को रिड्यूस करने की। कहने का मतलब ये कि गवर्नमेंट पब्लिक सेक्टर बैंक्स में अपनी ओनरशिप का कुछ परसेंटेज कैपिटल मार्केट में सेल कर सकती थी। और ऑब्वियस सी बात है कि अगर आप अपनी ओनरशिप का कुछ परसेंटेज सेल करोगे तो इससे फ्रेश कैपिटल इन्फ्यूज़ होगा जो कि बैंक के लिए अच्छा है। इसके अलावा इसको आप इस एंगल से भी सोच सकते हैं कि क्योंकि कुछ परसेंटेज ही सही लेकिन प्राइवेट प्लेयर्स के पास बैंक की ओनरशिप तो है, इसीलिए बैंक्स के मैनेजमेंट में भी वो इन्वॉल्व होंगे और इससे बैंक में मैनेजरियल प्रोफेशनलिज्म भी इंट्रोड्यूस होते हुए देखा जा सकता है। जल्दी ही इन रिकमेंडेशंस को इम्प्लीमेंट होते हुए देखा गया। एसबीआई अमेंडमेंट एक्ट 1993 लाया गया, जिसके थ्रू एसबीआई को अलाउ किया गया कि वो कैपिटल मार्केट में अपने शेयर्स को सेल कर सकती है अप टू 33%। और आज की डेट में आप देख ही सकते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास एसबीआई के सिर्फ 57.49% स्टेक है। म्यूचुअल फंड्स के पास एसबीआई का 13.2% स्टेक है। दूसरे डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के पास 12.16% स्टेक है। फॉरेन इंस्टीट्यूशंस ने भी एसबीआई के अंदर इन्वेस्ट किया हुआ है और उनके पास 10.09% स्टेक है। इसके अलावा जनरल पब्लिक ने भी स्टॉक मार्केट के थ्रू एसबीआई के 7% स्टेक को खरीदा हुआ है। तो आपने देखा कि एसबीआई अमेंडमेंट एक्ट 1993 के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एसबीआई के अंदर अपनी ओनरशिप को काफ़ी हद तक रिड्यूस करके रखा हुआ है। और एसबीआई अमेंडमेंट एक्ट 1993 के अगले ही साल बैंकिंग कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 1994 लाया गया, जिसके थ्रू सभी नेशनलाइज्ड बैंक्स अपने शेयर्स को सेल कर सकते थे अप टू 33%। तो अब तक के इस डिस्कशन में हम लोगों ने देखा कि गवर्नमेंट किसी भी नेशनलाइज्ड बैंक के अंदर अपने 33% ओनरशिप को कैपिटल मार्केट में बेच सकती थी। बट इसके बाद 1999 में गवर्नमेंट ने अपनी डिसइन्वेस्टमेंट पॉलिसी अनाउंस कर दी। इस डिसइन्वेस्टमेंट पॉलिसी के अंदर गवर्नमेंट ने कहा कि अब वो नेशनलाइज्ड बैंक्स के अंदर मेजोरिटी स्टेक्स बेचने के लिए भी तैयार है। मेजोरिटी स्टेक मतलब 50% से भी ज़्यादा स्टेक को बेचने की बात हो रही है।
और ये बात आपको पता होनी चाहिए कि जिसके पास मेजोरिटी स्टेक होता है वही उस कंपनी या फिर बैंक का मालिक होता है। यानी अगर गवर्नमेंट किसी बैंक का मेजोरिटी स्टेक बेचने की बात कर रही है तो इसका मतलब ये होगा कि बैंक का मालिक वो इंसान बन जाएगा जिसके पास वो मेजोरिटी स्टेक होगा, यानी मेजोरिटी स्टेक के साथ ओनरशिप ट्रांसफ़र हो जाती है। इसीलिए इस स्टेप को Privatization ऑफ बैंक कहा जाता है। हालांकि गवर्नमेंट ने इस पॉलिसी में इस बात को भी कहा कि किसी भी नेशनलाइज्ड बैंक में मेजोरिटी स्टेक सिर्फ स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स को ही बेचा जाएगा और स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स ऐसे प्राइवेट प्लेयर्स होंगे जिनके पास बैंक्स को चलाने का काफ़ी पुराना एक्सपीरियंस होगा और उनके हाथ में ये बैंक सुरक्षित रहेगा और साथ ही साथ ग्रो करके वर्ल्ड क्लास लेवल तक का बैंक बन सकता है। हालांकि अभी तक गवर्नमेंट ने ऐसा कोई भी स्टेप नहीं लिया है। तो ये तो बात हुई CFS कमेटी की recommendations related to reduction in government ownership की। चलिए अब देखते हैं इनकी नेक्स्ट रिकमेंडेशन को, जो है बैंक रेगुलेशन और सुपरविजन से रिलेटेड। एक्चुअली Banking history को पढ़ते हुए हम ये ऑलरेडी देख चुके हैं कि 1969 एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ईयर था, क्योंकि इससे पहले तक इंडिया का banking system private sector banks द्वारा ही डोमिनेटेड था। लेकिन 1969 में बैंकिंग Nationalisation एक्ट लाया गया, जिसके बाद इंडिया का बैंकिंग सेक्टर 85% तक नेशनलाइज हो गया। और हम ये भी ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि भारत सरकार इन बैंक्स का Nationalisation इसलिए कर रही थी क्योंकि भारत सरकार इन बैंक्स को कंट्रोल करना चाहती थी, और अगर बैंक्स को सिर्फ आरबीआई ही सुपरवाइज और रेगुलेट करेगी तो भारत सरकार का इन बैंक्स पर कंट्रोल कैसे होगा। इसीलिए भारत सरकार ने इन बैंक्स के ऑपरेशन को सुपरवाइज करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर में एक डिवीज़न बनाया जिसे बैंकिंग डिवीज़न कहा गया। तो अब सिचुएशन ये है कि इन बैंक्स का operational control ministry of finance के बैंकिंग डिवीज़न को दे दिया गया और इन बैंक्स को रेगुलेट और सुपरवाइज करने की पावर आरबीआई को दी गई। यानी नेशनलाइज्ड बैंक्स के ऊपर ड्यूअल कंट्रोल था। Committee on Financial System ने रिकमेंड किया कि इस ड्यूअल कंट्रोल को तुरंत प्रभाव से ख़त्म कर देना चाहिए और इंडिया के बैंकिंग सिस्टम को रेगुलेट करने की जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ एक एजेंसी के पास होनी चाहिए और वो एजेंसी होगी आरबीआई। इसके अलावा Committee on Financial System ने पब्लिक सेक्टर बैंक्स को और ज़्यादा ऑपरेशनल ऑटोनॉमी और ज़्यादा फंक्शनल ऑटोनॉमी देने की भी बात की, ताकि recruitment, compensation, internal policies, interest rate को डिसाइड करना या फिर नई ब्रांचेस को ओपन करने से रिलेटेड डिसीजंस मैनेजमेंट इंटरनली ले पाए। क्योंकि अगर ये डिसीजंस इंटरनली लिए गए तो ये डिसीजंस कमर्शियल एंगल को कंसीडर करते हुए लिए जाएंगे, अदरवाइज बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि ये डिसीजंस पॉलिटिकली इन्फ्लुएंस हो जाएं। तो Committee on Financial System ने पब्लिक सेक्टर बैंक्स को ग्रेटर ऑपरेशनल ऑटोनॉमी और ग्रेटर फंक्शनल ऑटोनॉमी को देने की बात तो कही, बट साथ ही साथ ये भी कहा कि ये आरबीआई की जिम्मेदारी होगी कि वो इन बैंक्स की इंडिपेंडेंस और ऑटोनॉमी से रिलेटेड सभी गाइडलाइंस और डायरेक्शंस को एग्जामिन करे।
इसके अलावा Committee on Financial System ने आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी से रिलेटेड भी कुछ चेंजेस रिकमेंड किए थे, जिन्हें हम लोग आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी को पढ़ते हुए डिटेल में कवर करेंगे। फॉलो करते रहिए Bookstawa की इकोनॉमी प्लेलिस्ट। इसके अलावा इंडिया की हिस्ट्री, इंडियन पॉलिटी और Indian Economy को भी डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को आप फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.